अगर आप भी चाहती हैं कि आपकी डिलीवरी आसानी से नॉर्मल हो जाए, कम दर्द कम पुश में, तो उसके लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी है आपकी प्रेगनेंसी का हेल्दी होना। हेल्दी प्रेगनेंसी के साथ साथ गर्भ में पलने वाला शिशु शारीरिक और मानसिक तौर से हेल्दी होना। अगर आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, बच्चा गर्भ में हेल्दी है, तो normal delivery होने से आपके कोई भी नहीं रोक सकता है। और ये तभी पॉसिबल है जब आप इन चार से पांच बातों पर ध्यान देती हैं और इन टिप्स को फॉलो करती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको normal delivery के लिए, हेल्दी बेबी के लिए, हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए अपनी बॉडी को जितना हो सके हाइड्रेट रखिए, यानी कि आपको आठ से दस गिलास पानी के ज़रूर पीने हैं। अगर डिलीवरी आपकी दिसंबर, जनवरी या नवंबर, अक्टूबर में होने वाली है तो सर्दियों के मौसम में गुनगुना पानी आपको ज़रूर पीना है। इससे बच्चेदानी का मुंह समय पर खुलता है, जल्दी से पतला होता है और पानी अच्छी मात्रा में पीने से आपका ए एफ I level यानी कि एमनियोटिक फ्लूइड इंडेक्स भी एकदम सही रहता है। नौवें महीने में ज़्यादातर केसेस में देखा जाता है कि जिनके गर्भ में पानी की कमी रहती है उनकी normal delivery नहीं हो पाती है या समय रहते बच्चा नीचे की ओर सिर नहीं कर पाता है। तो खूब सारा पानी पीना है, लिक्विड डाइट ज़्यादा लें जिससे कि कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी आपको इस दौरान ना हो। नंबर टू, आयरन की कमी बिल्कुल भी अपने शरीर में ना होने दें। आयरन की टैबलेट सही समय पर लें और आयरन की टैबलेट लेने के बाद आपको विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन ज़रूर करना है, जैसे कि आप संतरे का या फिर आप आंवले का सेवन कर सकती हैं, मौसमी का सेवन कर सकती हैं। इससे आयरन की गोली अच्छे तरीके से आपकी बॉडी में डिसॉल्व होती है, सही मात्रा में सही समय पर आयरन आपकी बॉडी में बनता है और बच्चा हेल्दी, गर्भावस्था आपकी हेल्दी रहती है। बी पी, शुगर या थायराइड की अगर आपको समस्या है तो उस पर आपको कंट्रोल रखना है। बी पी वाले पेशेंट को सॉल्ट कम लेना चाहिए। अगर आपका लो है तो आप तीखा सॉल्ट ले सकती हैं, अगर आपका हाई है तो स्पाइसी या सॉल्ट या सॉल्ट आपको कम लेना है। शुगर वालों को शुगर कम लेना है, शुगर की मेडिसिन टाइम पर लें। थायराइड वालों को भी डॉक्टर से टाइम टू टाइम मिलना है। वायरल फीवर से बचना है। अभी सर्दी का मौसम आ चुका है तो वायरल फीवर, जुकाम, खांसी आपको नहीं होने देना है। अगर ये समस्या आपको डिलीवरी डेट से पहले हो जाए तो बच्चे की हेल्थ इफेक्ट करती है, कई बार एमनियोटिक फ्लूइड लेवल भी कम हो सकता है और normal delivery आपकी इफेक्ट करती है। अगर आपको फीवर ज़्यादा आ रहा है तो तुरंत जाके डॉक्टर से मिलिए, जिससे कि ये इन्फेक्शन बच्चे को ना जाए। अगर फीवर ज़्यादा रहता है तो बच्चे को इफेक्ट बहुत ज़्यादा इसका आता है। स्ट्रेस फ्री रहना है। जो महिलाएं इस दौरान जो महिलाएं इस दौरान normal delivery की या डिलीवरी के स्ट्रेस में रहती हैं उन्हें नींद कम आती है। नींद कम आना यानी कि स्ट्रेस लेवल बढ़ना, हेडेक की समस्या और बीमारियां भी आपको आ सकती हैं। बी पी की समस्या आपको बेहद ज़्यादा तेज़ी से इससे हो सकती है। तो सात से आठ घंटे की नींद लेना बेहद ज़रूरी है हेल्दी प्रेगनेंसी, हेल्दी बेबी और normal delivery के लिए। उसके अलावा आपको सीजनल फ्रूट्स का सेवन करना है। आप एप्पल का सेवन कर सकती हैं, ऑरेंजेस खा ऑरेंजेस खा सकती हैं, इसमें अच्छी मात्रा में विटामिन सी होता है। आप इस दौरान मौसमी का सेवन करिए, खीरे का सेवन करिए। ना सीज़न आ चुका है ग्रीन वेजिटेबल्स का, आप ग्रीन वेजिटेबल्स खा सकती हैं जिसमें अच्छी मात्रा में आपको मिनरल्स विटामिन्स मिलेंगे जो आपके बच्चे की हेल्थ के लिए और आपकी हेल्थ के लिए बेहद ज़्यादा अच्छे होते हैं और आपको ताकत देते हैं, जिससे कि आप बेबी को नॉर्मल डिलीवर कर सके, नॉर्मल डिलीवरी का पेन सहन कर सके। नेगेटिव चीज़ों से, नेगेटिव थॉट से, नेगेटिव लोगों से दूरी बनाए रखें जो आपको नॉर्मल डिलीवरी के दर्द से डराते हैं। ऐसे में भी कई बार हम नॉर्मल डिलीवरी को छोड़ सी सेक्शन को पकड़ लेते हैं। आपको इस दौरान अगर आपके शरीर में पानी की कमी है तो ओ आर एस का घोल या आप ग्लूकोज ले सकती हैं, जिससे कि आपको कोई समस्या नहीं आएगी, आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी, ए एफ आई लेवल भी सही रहेगा। कई बार ऐसा होता है कि हमें वेजाइनल बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिस कारण भी नॉर्मल डिलीवरी इफेक्ट करती है और इस कारण समय से पहले आपकी पानी की थैली फट सकती है, बच्चे की हेल्थ भी इफेक्ट करती है। तो आपको अपनी पैंटी रूटीन में साफ़ रखनी है, अपने योनि मार्ग को साफ़ करना है। जब भी आप यूरिन पास करती हैं, पॉटी पास करती हैं, तो सोप से या डेटॉल वाले पानी से आपको अपने पेशाब वाली जगह को क्लीन ज़रूर रखना है, जिससे कि किसी प्रकार का इन्फेक्शन बैक्टीरिया आपके योनि में ना पनप सके। तो इस तरीके से आप बच्चे को भी हेल्दी रख सकती हैं, प्रेगनेंसी को भी हेल्दी रख सकती हैं और नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस को भी बढ़ा सकती हैं। तो आपकी डिलीवरी की डेट कौन सी महीने की है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।